ओम शांति। आज 10 नवंबर 2021 है और आज प्यारे बाबा ने हम बच्चों को निद्रा जीत बनने की विधि भी बताई है। बाबा ने कहा कि अगर हम बाबा और वर्से और साथ साथ स्वदर्शन चक्र फिराते हुए सोते हैं तो हम निद्रा जीत बन जाते हैं। और जो कोई भी करेगा इस पुरुषार्थ को, वो अपनी चलन द्वारा अवश्य प्रसिद्ध होगा। तो हम इस पुरुषार्थ को भी आज अवश्य करें। आज बाबा ने हम बच्चों को वरदान दिया है, सर्व के दिलों के राज को जान, सर्व को राज़ी करने वाले सदा विजयी भव। लोग नाराज़ हो जाते हैं जब हम किसी न किसी प्रकार की मिसअंडरस्टैंडिंग या मिसकम्युनिकेशन में आ जाते हैं। व्यक्ति बात कहता है लेकिन हम उसके बात को समझ नहीं पाते कि वो चाहता क्या है, उसके अंदर क्या है। अंदर की बात छिपी रहती है, मुख के शब्द कुछ और होते हैं। तो बाबा ने कहा कि अगर हम सबके दिलों के अंदर के राज को जान लें कि वास्तव में इस आत्मा को क्या चाहिए, ये आत्मा किस चीज़ को तलाश कर रही है, अगर हमें ये पता चल जाए तो हम उसे वो प्राप्त करा सकते हैं। हम अपने पुरुषार्थ को, यानी जो कुछ भी हम बिहेवियर कर रहे हैं उसके साथ, उस अनुसार मोल्ड कर सकते हैं, जिससे वो आत्मा हमसे राज़ी हो जाएगी। और जहाँ आत्माएँ राज़ी हैं, अंदर से तृप्त हैं, हमसे सेटिस्फाइड हैं, तो हमारी सदा विजयी होती है। क्योंकि चाहे हमारी सेवा हो, चाहे हमारे रिलेशनशिप्स हो या हमारी वर्क प्लेस हो, हमें भिन्न भिन्न आत्माओं के संबंध और संपर्क में आना पड़ता है। और अगर हम उन सभी के दिलों को, दिलों के राज को जानकर उन्हें राज़ी कर लें, सबको संतुष्ट कर दें, तो हमारी विजयी निश्चित है। तो इसलिए आज हम इस पुरुषार्थ को अपनाएं कि अंतर्मुखी बने। जितना जितना हम अंतर्मुखी होंगे, साइलेंस में होंगे, उतना उतना हमारा मन शांत होगा। वो एक दर्पण बन जाएगा जिसमें जो आत्मा मेरे सामने आएगी उसके दिल के भावों को हम स्पष्ट रीति जान पाएंगे और उन्हें राज़ी कर पाएंगे। ओम शांति।